के लेखते हैं और जैसे टाइन वाता है जो गडिया होता है वह वह पर होता है और उसने कईब शयर्ट और उस तो किसुज नहीं देखने होते हैं तब जो शावयन है वो उस ग्रे को पुष करता है और उसे वापस अपनी कपने में लॉग कर देता है तो ग्रे को समझ नहीं आते हैं कि उसने उसे पुष क्यों किया है तो उसने इसलिए किया होता है कि उसने कोई भी शर्ट नहीं पहने होती है और पीछे हमारा पीछ होता है और वह नहीं जाता कि वह किसी अलफा को ऐसे देखे तभी जो पीछ है वह बहुत ही गुस्ते थे शावियान को यह और देखते हैं और उसका नाम लेता है तो जैसे शावियान पीछे मुड़ता है तो हमारा जो पीछ है ना वह परफेट्ली उसे हिट कर देता है ब्रूम की सा सेहट हम तंदेखते हैं वहां पर जो वार्ण पीछ आजाती है और वह बोलती है और यह अरकाि अलफा है क्लेहर जाते हैं तot तुरों की वह पीछे में होती है भी डेशे हैं कि जो परफा से यह ज़्याता हम देख रहे थे होते हैं धूप में खड़े रहने की तब एक लड़का बोल रहा होता है कि देखते हैं कौन सा जो उमेका है जो इतना अज़ादा फिर्स है जो अलफा डर्मेटरी में कदम रखने की हिमत करता है और हम देखते हुआ पर जो लड़की होते हैं वो अराम से अपनी स्नेक्स एंज्वाइ हुआ है इतना यह तो एक लड़का है कि वो इक नथी ऐच्वा से युव एक दूसरे से कितना ही हीट करते हैं यह पहले ही दिन स्कूल के ऐसे ऐद अब हुए हैं वह मतलब ऐसे पर हमेशा असुए हैं आप सबस्क्राइब ह सकते हैं य हमकोई कर सकते कि ब 한데क्विकों को स्ब लेकिन मुझे टर है अगर मैं अमरील देख रहाऊंगा तो मुझे टैनिंग हो जाएगी वैसे भी मुझे अपनी स्किन क्या ख्यार रखना होता है तभी वो सबी लोग ग्रे को बोलते हैं कि तुम उन दोनों को अमरीला देख कर आओ तभी इस सारी बाते जो नीचे खड़ी पीच और शावयन सुनते हैं और उन्हें कुछ भी समझने आता है कि वो क्या का है तभी हम देखते हैं जो वहाँ पर ग्रे है वो आता है और शावयन को अमरीला देते हुए बोलता है कि यह तुम दोनों के लिए है और फिर वो बोलता है कि तुमने खाना खाया है जा पर नहीं और फिर उन्हें बोलता है कि अगर तुमने खाना नहीं खाया है तो तुम आज लाना भूल गया हूँ अपना जो काड़ है तो इसलिए मैं खाना नहीं खाऊंगा तो ग्रे उसे बोलता है कि तो में यंजन की काड़ से मील कर लेना क्योंकि इसे ड्रिजर्व करता है तभी वहां पे किसे जाता है और सोचता है कि वार्डन उसे देखे ना तभी हम कि स्थार जाते हैं और उन दोनों को बोलते हैं कि क्या तुम्हें बाहर रिएने की सदा मिली हूई है तो पूँ हमके बने की सामने गे करते हैं और उनने बोलते हैं उन्हें कूšôm अदे देख कह कुछaucí और उन्हें तुरम की रिलेश्जिफशिप स्टार्ट होने में अश इस जो टीचर है ना इसके बहुत भड़ी भूमी करने वाले है तो इसे याल रखना क्योंकि यह इन दोनों को काफ़े ज़ला स्पोर्ट करते हैं तब यह तीचर है वो अपने मिन में सुच रहा है कि यह दोनों कितने ज़ादा अच्छे स्टूडेंट्स हैं इसलिए तो यह हमारे स्कूल के पनिश्मेंट मिलने के बाद भी यह दोनों कितने अच्छे से मुझे ग्रीट कर रहे हैं इन्हें बस थोड़ी सी गाइडेंस की जरूरत है तो फिर यह अच्छे से प्रेंट्शिप स्टेबलाइज कर लेंगे तभी जो टीचर है उनके पास आता है और उन्हे पाइट क्यों करते हो तुम दोनों के दुसरे के साथ अच्छे से रिकनसाइल करना चाहिए ताकि तुम दोनों अच्छे से स्कूल में अपना टाइम एंजॉय कर सको तभी वह बोलता है कि लुच होकल तुमारी मिलिटरी ट्रेनिंग है और शायन कल तुमारी कलास है तो उसने कुछ भी ट्रिंक नहीं किया होगा तुम यह उसे क्यों नहीं देते हो मतलब यह ऐसे इशारा कर रहा होता है तो उसके इशारी को शायन समझ आता है और उसे ट्रिंक करने के लिए सोडा देता है जो तभी जो शायन है वो पीच को दे देता है वो शोडा और उसे बोल इंक्रेज करता है और टीचर के इससे चंकती हुए आखों को देख के जो पीछ है वो माना नहीं कर पाता और उससे सुरा ले लेता है तब ही जो टीचर है वो बोलता है कि मुझे अच्छा लगी कि तुम अपनी मिस्टेक से लर्न कर रहे हो तब यह अपने मिन में सोचता है कि जब से मैं पर्मोट हुआ यह मेरी पहली सक्सेस है और यह स्टूडेंट्स है वो काफे ज़्यादा अच्छे हैं मुझे लगता है एक स्कूल के पेपर में आएगा कि मैंने इन दोनों का रिलेशन्शिप स्टेबलाइस कर दिया है दोस्ती का तब ही जो पीछ है वो जैसी स बाटल को यंजन की तरफ कर देता है तो हम देखते हैं जो वतायां जी उसकी चाहरे पूरा का पूरा सोड़ा हो जाता है जिसकी वज़े से जो हमारा टीचर है और वहां खड़े सारी स्टूरेंट्स वो शॉक हो जाते हैं और वो अपने मन में सोच्टे हैं यह सब क्या हो जो एक थर्ड लड़का होता है जो कि बोल रहता है कि मैंने कभी ठीचर की बातों को अध्यान नहीं दिया जो भी वो कर में बताते हैं लेकिन मुझे लगता है कि अभी मुझे बिलीव होने लगा है क्योंकि मैंने यह डिक्टकल में देख आ है जिरो परसंट मैच कभी भी करीछ एक दूसरे के साथ अच्छे मिलते नहीं है अब हि Barbie by Nat Jahr परसंट मैच वाले लड़के जा फिर जो मतलब लोग होते हैं वो एक दुसरे से हेट करते हैं और एक दुसरे को अवाइड करते हैं लेकर मुझ यह नहीं पता था कि वह पहले दिन से फाइट करना स्टार्ट कर देंगे तब वहां पर एक लड़का और बोलता है कि मैंने सुन बोलता है तो लड़का से लुक्त दूसरे करते हैं दूसरा लड़का बोलता है कि तुम गिव अप मत करो क्या पता है जो पीच है वह सिर्फ यह पर हाथ उठाता हो और बाकि उसे अच्छे से च्रिट करता हो तब ही वह वह जहार इस बहुत हैं सब्सक्राइब करने चाहता तब ही हम याँज जि कुछ देख्ते हैं जो की पूरा भीग चिका होता है और फिर पीच पे रहता है पिर पीच उसके पास जाता है और उसे बोलता की तुम इतने strikes कैसे हो सकते हैं तुमने अपने जो यहां कदे कर ली हैं और यहां पर कितने जादे पत्ते लगे हैं तब इन व्हायरटी है और वह इस बाते हैं हमारी उसके बते हैं Towards लुथ को सबस्क्ते हैं तो उसके बाद में टॉमरी यह Two वायर कि लो तो उसके बास उनके घो ची। उसे घुसे कुछ भी समझ नहीं आता के वह क्या करें और यहunda है जैको झाल झाल क 생겼 desired झाल कर दो क्यों प्रiędzy स्प्धाओ का ईक प्रिण झाल झाल